वो है theory topic ही है क्योंकि chapter first पूरा theory ही है actual में chapter first नहीं बोले जाता है इसे unit first बोला जाता है जितनी भी universities है इंडिया के अंदर और उसमें भी कॉम के अंदर जो financial accounting subject है उसमें unit 5 होती है लगबग किसी में 6-7 भी होती है first unit में theory है वो theory ही chapter first में मान के चल रहा हूँ तो आज का हमारा topic है वो है ये तीन चीजे accounting convention, accounting concept and accounting principle तो accounting convention जो है वो क्या होती है accounting concept क्या होता है accounting principles क्या होते है अधिकतर अधिकतर क्या होता है कि इन तीनों को एक ही समझ लिया जाता है ऐसा नहीं है तेनों के बीच में difference है, लेकिन ये एक दूसरे से interrelated है, यानि कि एक दूसरे से संबन्दित है, accounting conventions को जो हिंदी में लेखांकर परमपराय बोला जाता है, conventions को और accounting concept को हिंदी में लेखांकर अवधारनाय बोला जाता है और accounting principles को हिंदी में लेखांकर सिधान्त बोला जाता है अब यहाँ पर अगर हम accounting word हटा दे है ना और फिर हम समझे कि convention concept और principle क्या होता है normally किसी भी चीज का convention मतलब परंपरा तो सबसे पहले किसी भी कोई भी चीज start होती है न तो एक परंपरा बन जाती है और वो फिर आगे जाके क्या बनता है एक concept बन जाता है और फिर आगे जाके वो क्या बन जाता है principle बन जाता है यानि कि वो सिधान्त बन जाता है उसके उपर उसके rules and regulation बन जाती है ऐसा ही accounting के साथ में गुआ accounting से related जब accounting start होई तो उस टेम कुछ परंपराय आई वो चली फिर वो आगे जाके concept बन गई अधारणा बन गई और फिर उसके उपर कुछ rules and regulation बन गई और वो principle का रूपली उहने ले लिया तो कहने का मतलब है सबसे पहले accounting conventions बनती है उसके बाद वो किसमे कनोड हो जाती है accounting concept में और फिर accounting concept आगे जाके किसमे कनोड हो जाते accounting principles के अंदर यानि कि accounting principle लेखांकन सिधांतों का base क्या है accounting concept और accounting concept का base क्या है accounting conventions ठीक है यानि कि लेखांकन परंपराय अब देखिए step by step चलते हैं सबसे पहले एक एक करके समझेंगे तीनों में difference थोड़ा बहुत हमने जाना है और अभी हम जानेंगे तो चलिए continue करते हैं यहाँ पर तो यह देखिए इसका theory question exam में आता है कई बार बच्चा ज़्यादा इसमें लिख नहीं पाता है अगर आप यह पूरा लेक्चर देखते हैं end तक तो मेरी guarantee है आपको वापस इसके बाद और कुछ पढ़ने की ज़रूत नहीं पढ़ेगी अगर इन तीन चीजों का difference बताना हो या इनको explain करना होगा तो तो चलिए सबसे पहले what is convention convention होता क्या है accounting नहीं only convention तो a traditional way of behaving of or doing something एक traditional तरीका परंपरागत तरीका किसी चीज को करने का हना जैसे अपने इंडिया किंदर आपको पता है एक परंपरा स्टार्ट होई कि जो बड़े लोग छोटे बच्चे होते हैं या जो छोटे होते हैं वो जो बड़े होते हैं उनके क्या पाउच होते हैं ये क्या है ये एक convention है एक परंपरा है और फिर ये परंपरा क्या बन गई आगे जाके concept बन गई वो कैसे बन गई कि अगर आप बड़े के पैर छोगे तो आपको आसिरवाद मिलेगा फिर उसके आगे rules and regulation बन गई कि जैसे साधी होती है तो साधी के बाद में जो नया जोड़ा होता है वो अपने parents के पाउच होता है तो ये कुछ फिर उसके उपर principles बन गईगी कब-कब ऐसा करना है नया दिन आएगा तब जूने है तो पहले परम्परा स्टार्ट होती है फिर अवधार्न और फिर सिधान ऐसे मामला चलता है ये तो होगिया simple आपको इन तीनों के बीच में difference पता चल गया conventions, concept and principle अब आजाते हैं accounting conventions के उपर accounting conventions ये होती थी कि पहले SLM जो state line method सिधी रेखा भी दी state line method एक depreciation का method था depreciation लगाने का method जो सबसे simple होता था, जिसमें हर साल depreciation क्या लगता था एक जैसा, अपने 11-12 में पढ़ा होगा depreciation यानि कि मुल्ले हास नाम का चप्रक तो उसमें एक state line method होता था यानि कि सिधी सरलेखा विधी होती थी हास लगाने की, depreciation लगाने की जिसमें depreciation हर बार सेम लगता था तो ये जो है एक परंपरा बन गई थी एक conventions था लेकिन बाद में ये क्या बन गया आगे जाके concept बन गया और फिर आगे जाके क्या बन गया इसके उपर principles बन गए इसके rules and regulation बन गए accounting standard बन गए तो ऐसे ठीक है अब हम बात करते हैं accounting इसका मतलब अब जैसे ये SLM नाम का जो depreciation method था state line method अभी भी क्या वो accounting conventions है नहीं अभी नहीं है क्यों क्योंकि वो पहले वो concept बना concept बनने के बाद में वो principle बन चुका है तो वो अभी भी accounting अभी तक concept नहीं बनी है प्रिंसीपल नहीं बनी है वो है चार वो कौंवेंशन अफ डिस्क्लोजर यानि की पून प्रकर्टिकरन की परंपरा एक है आपको अकांटिंग कॉंवेंशन समझ में आगया होगा यानि की लेखांकर्ण परंपरा आपको समझ में अगी होगी अब तो कॉल्प हम बात करते हैं अकांटिंग Shelbyrado यानि के लेखांकर्ण अवधारना की बात कर लेते हैं खांकर्न ऑधारना क्या होती है शिल एकि ऑजांशन होती है और यह एजएंसन किसके बेस पे ली जाती है इनके पिए इनके बेस पे लिए इनके बेस पर पर हम क्या तयार करते हैं financial statement financial statement समझ गए ना विद्धिय विवर्ण यानि की final account जैसे statement और बैलन सीट है रहा तो वो सब हम किसके बेस बनाते हैं accounting concept के बिना accounting concept के final account प्रिपेर नहीं किया सकते तयार नहीं किया सकते ओके इसके अलावा जो accounting concept होता है वो खुद बेस होता है किसका accounting principle तो accounting principle जो बनाए जाते हैं उसका बेस क्या होता है उसका बेस होता accounting concept कौन कौन से होते हैं वो यह रहे 9 है total accounting concept एक separate entity concept यानि कि business में नालग है business अलग है बोध हार separate वाला money measurement concept उन्हीं चीजों को record करना है जिसे money में measure किया जा सकता है मापा जा सकता है मुद्रा मापकन अवधारना बोलते हैं इसको फिर ए going concern concept कि वेपार business लंबे टाइम तक चलेगा फिर dual aspect concept double entry system वाला cost concept costing वाला revenue recognition concept की revenue को कब recognize करना है यानि कि कब उसको लिखना है matching concept किसको match करना income or expenditure का matching concept accrual concept भले कोई income मिली हो या नहीं मिली हो उससे मतलब नहीं अगर उसको अंड कर लिया है कमा लिया है तो उसको दिखाना पड़ेगा यह एक रूवल concept के अंतर आता है कोई भी expenditure हमने कर दिया है तो चाहे उसका payment किया है नहीं किया है उसको उसी करन्ट यह में दिखाना है यह क्रोल अगर कोई मुझसे लाइव क्लास लेना चाहता है तो आप लोग हमारी डाउनलोड कर सकते हैं हमारी एप का नाम है commerce वाले गुरुजी एप commerce वाले गुरुजी एप वहाँ पर live classes चलती है recorded classes भी मिल जाएगी आपको बिल्कुल low fees के अंदर अच्छी quality का education आपको मिल जाएगा और इसके लिए आप मेरे को कोई problem हो तो इस इस नंबर पर कॉल करके कोर्स के बारे में information भी ले सकते हैं मोबाल नबर है 9461234898 चलिए अब आजाते हैं हम हमारे accounting principle लेखांकन सिद्धान्त पर लेखांकन सिद्धान्त क्या है accounting principle क्या है यह rules है guidance है और इनको rules को guidance को किस के base पर तयार किया गया है accounting concept के base पर तयार किया गया है को के अगर किसी फाइनेंसिल डेटा को रिपोर्ट करना हो तो आपको अकाउंटिंग प्रिंसिपल की ज़रुक पड़ती है अकॉंटिंग प्रिंसिपल क्या है है सिम्पल सीधा बताऊं आकको तो पैटन और लिंट्य टब ये दो विषिए सगिये थे एक्सपर्ट थे अकॉंटिंग के इन होने करने कुछ भी नहीं है अकन ऑगो ने क्या एक कुछ भी नहीं है आपके आकाउंटिंग इस टेंडर में यह इस नाम सुना है आपने अकाउंटिंग स्टेंडर नाम सुना ही होगा आप अगर कॉमर्स से बैग्राउंड से हैं 11 12 आपने कॉमर्स पढ़ रखा है तो आपने अकाउंटिंग स्टेंडर नाम तो कहीं न कहीं जरूर सुना होगा तो वो जो अकाउंटिंग स्टेंडर होत सबसे पहले अगर इंटरनेशनल लिवल की बात करूं तो आई एस सी यानि की इंटरनेशनल अकांटिंग स्टेंडर्ड कमिटी मैं इसका नाम बता देता हूं आपको इसका नाम क्या है इसकी फुल फॉर्म इंटरनेशनल समझ नहीं बहुत अच्छा कॉंसेप्ट है आगे ठीक है यह इसका फुल फॉर्म है आई ए एस सी का इन्होंने क्या किया आई एस सी यह कमिटी है इंटरनेशनल अकांटिंग स्टेंडर्ड की कमिटी है इन्होंने एक बोर्ड बनाया है ना बोर्ड गटित किया इन्होंने बनाया इन्होंने उस बोर्ड का नाम है आई इंटरनेशनल अकाउंटिंग। स्टेंडर्ड बोर्ड फूल फॉर्म लिख देना बहुत काम आई और इसको समझना यह है क्या। तो एक इंटरनेशनल लेवल पर एक कमीटी है। उसने IASB यानि कि इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टेंडर्ड बोर्ड नाम किया बना दिया एक बोर्ड बना दिया उस बोर्ड का काम क्या था अकाउंटिंग स्टेंडर्ड त्यार करना और उस अकाउंटिंग स्टेंडर्ड को क्या बोला गया जो इंटरनेशनल लिवल पर अपला होटे इंडिया में इंटरनेशनल लिवल पर उस उनका नाम रखा गया इँटरनेशनल फाइनसियल रिपोर्टिंग स्तेंडर् और ये लगबग वन फिप्टी प्लस एक्सकोंपचास से ज्यादा देशों में अभी अकॉंटिंग इस्तेंडर् यानि कि जो ٹो आ इनको बोला जाता है International Financial Reporting Standard, यह Accounting Standard है यानि कि Accounting Principles है जो किस ने बनाए है है? IASB ने बनाए है, IASB मतलब International Accounting Standard Board ने बनाए है और इस Board का गठन किस ने किया था? IASC ने, International Accounting Standard Committee ने किया था यह गृमिटी है, उसने यह Board बनाए है, उसने इंट्रनेशनल लेवल पर अपलाई होने वाले accounting standard बनाए यानिक accounting principle बनाए जो 150 देशों से ज़्यादा country में यही apply किया जाते है सिदे के सिदे अपने इंडिया में भी IFRS ही apply किया जाते हैं लेकिन थोड़े बोध changes के साथ में हमने as a tis एपो इंडिया में apply नहीं कि हमने उसके अंदर थोड़ा बोध change किया गया उसको बोला गया accounting यह इंडिया का board accounting standard board और इस accounting standard board का गठन किस ने किया वो किया आई cai ने यह कौन है यह है institute of institute of chartered accountant अगांटेंट आफ इंडिया जो यह करवा था न यह वह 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 ही है तो उस आई cai ने क्या किया ASB accounting standard board बनाया और accounting standard board ने क्या किया IFRS को लिया उसके अंदर कुछ changes की जिसको carve in और carve out बोला जाता है जो है न कुछ जोड़ना कुछ हटाना वो किया और उसको एक नया नाम दिया INDAS और वो apply कर दिया अब इंडिया में कौन से accounting principle apply होते हैं INDAS यानि की Indian accounting standard और international level पर कौन से होते हैं IFRS यानि की international financial reporting standard यह था इन तीनों चीजों के बारे में हम accounting principle करने वाले हैं जिसको मैंने बोला था पैटर्न ओल लेटिल टन ने इसको जो accounting principle है उसको क्या माना accounting standard तो हम accounting standard के बारे में आज full detail के अंदर समझने वाले हैं और वहाँ पर आपका आ जाता है IFRS और वह आपकी syllabus के अंदर है पता आपको जी हाँ लगभग सारी university के unit number first के अंदर financial accounting subject के अंदर वित्य लिखांकन के अंदर IFRS है IFRS का introduction है और ये exam में question 100% आएगा IFRS के बारे में इस बार ठीक है क्योंगी ये latest changes है latest चीज है तो exam में कोई ज़्यादा बार आई नहीं है ना तो ये exam में आई गी ठीक है चली हम continue करते हैं यहाँ पर इसके लिए मुझे चाहिए यह यहाँ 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 आगे देखो तो देखिए यहाँ से अपने start करें IFRS क्या होता है क्या नहीं होता है तेकि उससे पहले मुझे आपको कुछ चीजे explain करनी है तो मैं explain करता हूँ मामला कुछ ऐसा है कि कुछ चीजे होती है चलो छोटा ही ठीक है ओके अरे बाई कुछ चीजे होती है उसको पहले explain करते हैं फिर हम धिरी धिरी IFRS के पास में जाएंगे accounting standard जिसके बारे में हम बात कर चुके है accounting के principles होते हैं तो accounting जो standard होते हैं अगर इंडिया में बात करें तो यह accounting standard ASB ASB मतलब accounting standard board accounting standard board ने जारी किये हैं और accounting standard board का गठन बोल सकते हैं आपन या constitution या constituted by ICAI, ICAI मतलब institute of chartered accountant of India उसने ASB accounting standard board बनाया और इस accounting standard board ने AS इसू किये इस मतलब accounting standard इसू किये थे जो हम अभी तर पढ़ते हुए आ रहे है accounting standard यह पूराने standards हैं ठीक है यह total कितने थे international accounting standard committee बनी वही है उस international accounting standard committee ने IASB IASB का मतलब होता है यहाँ पर international accounting standard board आप साथ साथ में नूट कर सकते हैं तो IASC जो कि committee है international accounting standard committee है उसने IASB हानिके international accounting standard board बनाया और इस international accounting standard board ने स्टेंडर्स accounting standards इसू किये इसमें एक तो इसने इसू किये IAS और एक इसने इसू किये IAS का मतलब क्या होता है इंटरनेस्टनल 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 इसमें कितने है 41 है 41 IAS इसू किये international level पर फिर IFRS यह हाली में इसू किये ठीक है यह IAS इंटरनेस्टनल financial reporting standard यह अभी इसू किये है ठीक है तो यह कितने है यह है एक से 16 अब इंडिया के अंदर क्या हुआ कि जो international level पर accounting standard इसू होते है तो वह बहुत जादा countries उसको follow करती है और example के लिए जो accounting accounting के standard इसू किये गए है accounting standard किसने इसू किये है IASB इस पहले कर चुका था IFRS हाले में किये है यह दोनों जो इसने standard इसू किये है accounting principle इसू किये है यह बहुत सारी countries follow करती है more than 150 150 से ज्यादा countries इसने को follow करती है तो इंडिया को follow करना जरूरी है अच्छा सब इसके इसाफ से क्यों चले इसलिए ताकि comparison आसान हो सके किसी भी company के अगर financial comparison कर सकते हैं क्योंकि दोनों ने जो accounting करी है वो उसका base वही standard थी एक ही standard थी तो पार दरसीदा आ जाती है comparison आसान हो जाता है और जो foreign countries है या foreign companies है वो अगर इंडिया के किसी company के standard चेक करेगी तो अगर वो international level के हिसाफ से बनाए गए हैं यानि कि वो IES या IFRS से इसाफ से त्यार किये गए हैं तो उनको भी समझ में आ जाएंगे लेकिन हम अपने खुद के अगर standard बना देंगे तो उनको समझी नहीं आएगा कि company का क्या चल रहा है मामला तो इसी लिए हर कोई इस IES यानि कि international accounting standard और क्या हुआ था इंडिया के अंदर जो यह IES थी international accounting standard थे इसी को base बनाकर accounting standard बना दिये गए हैं अभी क्या आगए इस यह new है international financial reporting standard और यह टोटल किते हैं यह 16 है अब बहुत सारी country के सामने option था या तो इसको as it is adopt कर ले या तो इसको as it is adopt कर ले इंडिया में भी IES अप्लाइ ह हो गए बस हो गया कतम लेकिन कुछ countries होती है जो इसको convergence करती है मतलग इसको as it is apply नहीं करती है उसके अंदर वो कुछ changes करते हैं कुछ चीज़े plus करते हैं कुछ चीज़े हटाते हैं कुछ concept बताते हैं क्योंकि हर country का जो culture है वहां का रहन सेन है वहां का tradition है वहां की चीज़े ह हैं वहां हर चीज़ अलग होती है तो वो अपने हिसाब से कुछ लोग इसमें change भी करती हैं इंडिया ने adopt नहीं किया इसको as it is adopt नहीं किया बस वो IFRS लिए उसके अंदर कुछ plus कुछ minus changes कुछ concept बगरा डाले और उसके बाद इसको IFRS जो था उसको नाम दे दिया Indian accounting standard उसको न national financial reporting standard ही है बट उसके अंदर कुछ carve outs कर दिये गए कुछ carve in कर दिये गए आप बोलोगे sir carve out क्या होता carve outs का मतलब होता change in accounting treatment given in IFRS IFRS में कोई accounting treatment था हमने इसको change कर दिया थोड़ा सा carve in का मतलब होता कुछ additional डाल दिया हमने जो IFRS में नहीं थे उन्ची जो को कुछ plus कर दिया तो कुछ carve out किया कुछ carving किया कुछ changes करके हमने IFRS को Indian accounting standard बढ़ा दिया हमारे इस साब से ओके अब आप यहां देखेंगे न देखो जो IAS किते हैं इक्ताली से टोटल है ना 1 2 3 ऐसे 4 5 6 7 8 9 10 11 में लिखा नहीं है सिधा मतलब ऐसे बहुत सारी है टोटल कहा तक है 41 तक है तो IAS मतलब international accounting standard 41 है उनहीं को देखें इंडिया ने क्या बना दिये इंडियस बना दिये इंडियस कौन सा 1 जो IAS 1 है वो हमारा इंडियस 1 है जो IAS 2 है वो हमारा इंडियस 2 है जो IAS 3 है वो हमारा इंडियस 3 है जो IAS 4 है वो हमारा इंडियस 4 है जो IAS 5 होगा वो हमारा इन्डेस फटीं कर दिए उसके बेस पर नगे और मिक्ते हैं 142000 होगा ने हैं 16 है तो हमने उसकी जगह क्या कर दिया उसकी जगह हमने NDS आगे बढ़ा है और NDS 41 तक तो थे उसके बाद हम सिधा आगे 101 तक यानि कि जो International Level पर IFRS 1 है वो हमारा Indian Accounting Standard 101 है जो IFRS 2 है वो हमारा NDS 102 है जो IFRS 3 है वो हमारा NDS 103 है जो IFRS 4 है वो हमारा NDS 104 है Indian Accounting Standard 116 है तो इंडिया के अंदर जो IFRS अपलाई किये गए वो उसकी स्टार्टिंग कहां से होती है इंडियास के अंदर 101 से होती है और IAS कहां से है इंडियास 1 से Indian Accounting Standard तो इसका मतलब International Financial Reporting Standard जो इसू किये गए इंडियास लेवल पर उसको इंडिया में भी लाया गया लेकिन IAS नाम दिया गया उसको नाम दिया गया Indian Accounting Standard और वो 101 से स्टार्ट हो गया और 116 तक जो भी है वो सारे के सारे IAFर हैसी है बस उसके अंदर कुछ कॉंसेप्ट नया डाला गया कुछ Accounting Treatment चेंज किया गया कुछ Callout and Car in या Change in Termology किया गया अगे बढ़ते हैं Next Page पर Next Page पर आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ वादा देता हूँ अगर आप हमारा Telegram चैनल जोइन कर लीजिए सबसे पहले तो हमारे Telegram चैनल पर आपको समय समय पर नोट्स वगरा मिलते रहेंगे यह जो मैं पढ़ाता हूँ यह PDF मैं Telegram चैनल पर डाल दूँगा हमारे Telegram चैनल का नाम है Commerce वाले गुरू जी Telegram एक एप्लिकेशन है अगर आपने इंस्टॉल नहीं करी तो कर दीजिए बहुत काम की application है ठीक है और बहुत safe application है तो Commerce वाले गुरू जी यह Telegram चैनल का नाम है add the rate लिखना और सर्च करना आजाएगा सोरी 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 Commerce वाले गुरू जी यह मत करना become के लिए मैंने अलग बनाया है become के लिए मैंने अलग चैनल बनाया है यह तो 11-12 का है become का भी मैं बदागत हम पढ़ाते हूं मुझे तो आपसे पूरा कोर्स करना है वह भी लाइव तो आप मुझे को इस नंबर पर contact करें और हमारा एप डाउलोड कर ले हैं एप का नाम है Commerce वाले गुरू जी यह हमारी एप का नाम है तो आप डाउलोड कर लो इस नंबर पर contact कर लो कुछ प्रॉब्लम हो तो पूछ लो discussion कर दो कोर्स के बारे में और उसके बाद आप हमसे paid subscription लेकि live classes भी ले सकते हैं आईए हम आगे बढ़ते हैं अब जो इंडियस लग इंडियन accounting standard जो किस से मिलके बिने हुए है ISA PLUS IFRSA ठीक है तो वो इंडिया के अंदर उसकी applicability क्या है तो for normal companies की बात करें भी normal companies में क्या applicability है फिर बात करेंगे NBFC की non banking finance company की फिर schedule commercial bank की और फिर insurance company की चार दरी की companies होती है तो इन पर इंडियस इंडियन accounting standard क्या apply हो गए या नहीं हुए क्योंकि नहीं है यह ओके तो normal company की बात करें तो इसके अंदर आता है दू फेज दिये गए दू फेज में government ने इस पर apply किया phase one phase two phase one की बात करें तो एक चार दो जार पंदरा को voluntary था voluntary मतलब switching आपकी इच्छा है normal companies की तो इंडियस apply कर सकते हैं और इंडियस के हिसाब से अपने accounting कर सकते हैं final account प्रिपेर कर सकते हैं financial statement त्यार कर सकते हैं लेकिन 14 2016 से mandatory कर दिया mandatory मतलब अनिवारी कर दिया लेकिन किसके लिए normal companies के लिए normal companies में भी कौन से company वह company जिसकी net worth ये net worth ये net worth ये net worth 500 करोडिया उससे ज्यादा है एसी company जिसके net worth 500 करोड ये उससे ज्यादा है वो normal company के लिए IFRS ये Indian accounting standard एक अपरेल 2016 से voluntary नहीं रहे mandatory कर दिया अनिवारी कर दिया अब जो 500 करोड ये उससे ज्यादा जो net worth है वो company है वो company खुद उसकी parent company यानि की उसकी सबसीट्री company पैरेंट मतलब सबसीट्री मतलब साहिक करों सुतरदारी company association उसका साहिक company और joint venture भी सामिल था इसके लाया गया एक अपरेल 2017 को mandatory कर दिया गया सभी नॉर्मल companies के लिए जो लिस्टेड है लिस्टेड मतलब सेर मार्केट के अंदर जिसका registration वह वा हुआ है इसका सूचीन सेर मार्केट में हुआ है इसके अंदर जिस company का क्या हुआ है सूचीन हुआ है जिस company के सेर सेर मार्केट में खरीदेवर बेचे जाते हैं उन company को आये फार एस इंडिन अकौंटिंग स्टेंडर हिसाब से इंडियास के साब से ही अकौंटिंग करनी पड़ेगी और यह 14 2017 से मैनेटरी कर दिया गया अन इसकी net worth 200 करोड या उससे ज्यादा है उनके लिए भी कंपल सरी कर दिया गया ओके एक बार इंडियन अकौंटिंग स्टेंडर आपने अपलाई कर दिये तो फिर आपको हमें सा वही फॉलो करने पड़ेंगे और NBFC की बात करें non banking finance company NBFC यह ऐसी company होती है जो finance प्रोवाइड के लिए जिसका net worth 500 करोड या अपसे ज्यादा है उसमें उसकी parent, subsidiary, association और joint venture भी सामिल थी फिर second की बात करें तो एक अप्रिल 2019 से जो लिस्टेड NBFC है NBFC non banking finance company जो लिस्टेड है share market के अंदर और जो unlisted है वो 200 करोड वाला मामला है ना तो उनके लिए भी mandatory कर दिया गया फिर second के अंदर एक अप्रिल 2019 से Schedule Commercial Bank की बात करें मतलब banks आपकी SBI हो गई, PNP हो गई, SDFC हो गई, ICC बैंक हो गई, Axis बैंक हो गई, यह ना अर्विल बैंक हो गई, Protect Meandra बैंक हो गई, यह ना बहुत सारी yes बैंक हो गई, बहुत सारी बैंक हैं लेकिन बाद में इसको deferd कर दिया गया, still deferd मतलब अभी तक deferd ही है, deferd मतलब किसी भी bank को Indian accounting standard को follow करना जरूरी नहीं है, इंडेयस को follow करना जरूरी नहीं है, वो पुराने accounting standard के साब से अपनी accounting कर सकते हैं, और यह कब तक deferd रहेगा, कब तक पुराने के साब से चलना पड़ कर दिये गए हैं, अनिवारिय कर दिये गए हैं, तो यह था पूरा IFRS क्या होते हैं, IAS क्या होते हैं, NDS क्या होते हैं, accounting standard क्या थे, किसने बनाए, क्यों apply किये, उन सब का एक systematic knowledge यहां पर था, इस lecture के अंदर, companies at 2013, company अदिनियम 2013, उसके अंदर schedule number 3 है, आप इसके बारे में ज से, ऐसी company जिस पर अभी आए, इंडियास apply नहीं हुए हैं, वो division 1 के अंदर accounting standard apply करेगी, और ऐसी company जिन पर इंडियास apply हो गए हैं, वो division 3 के अंदर आती हैं, इंडियास जो है, वो apply होने के बाद company को अपनी balance sheet statement of penal यह बनाना पड़ता है, एक state mode of change and equity यह बनाना पड़ता है, इस पर इंडेल 7 लगता है, balance sheet के अंदर थोड़ा बहुत चेंज हुआ हुआ है, balance sheet आपको याद है, तो आप मेरी चीज़ को अच्छे से समझ पाएंगे, उसमें balance sheet जो company की balance sheet बनता था, पहले उसमें equity and liability add आता था, फिर उसमें asset आता था, अभी उल्टा हो गया, पहले asset quality और current liability, उनके अंदर सब head भी होते थे, तो shareholder fund जो है, अब वो नाम change हो गया है, उस नाम की जगह equity लिखना है only, और share capital जो है, उसका नाम change हो कि equity share capital हो गया है, और reserve and surplus का नाम change हो कि अब other equity हो गया है, पहले हम shareholder capital के अंदर, share capital के अंदर equity प्रिफेंस दोनों को लिखते थे, अभी ऐसा नहीं है, अभी equity share capital अलग आईगी और preference share capital जो है, वो reserve and surplus की जगह जो आया है, other equity उसके अंदर आता है, तो other equity के अंदर reserve and surplus भी आ गया, preference share capital भी आ गया, share application money pending allotment भी आ गया, और share money against share warrant भी आ गया, ओके, तो कहने का मदा, shareholder fund के अंदर पहले तीन सब बैट होते थे, share capital, reserve and surplus और money received against share warrant, अभी ऐसा नहीं है, अभी shareholder fund का नाम चेंज करके equity हो गया है, इंडियास के अंदर, और जो share capital था, उसका नाम चेंज करके equity share capital कर दिया, उसमें केवल equity share capital ही आ गया, और reserve and surplus का नाम चेंज करके other equity कर दिया गया है, उसके अंदर reserve and surplus भी आ जाएगा, preference share capital भी बता है क्या चल रहा है, ओके चली आगी चलते हैं, फिर हम बात करें हागे, तो statement of penal के अंदर भी थोड़ा सा change हुआ है, statement of penal के अंदर आपको बता है, पहले revenue आते थे, फिर खर्चे less हो जाते थे, फिर profit before tax आता था, फिर tax less होता था, फिर profit after tax आता था, इसी तरीके का statement of penal बन के अंदर है, इसके अंदर item that will not be reclassified to penal, जैसे ऐसे item जो penal के अंदर reclassified नहीं किया गया है, या भी तक वो realize नहीं हुए है, जैसे revolution surplus जो होता है, वो यहां जाएगा, इसके अलाबाद जो foreign currency transaction reserve होते है, FCTR है, यह कि नहीं है, foreign currency transaction translation reserve जो होते है, वो यहां जाएगे, तो OCT इंकम आती है, वो कैसे, यह पैट ले लो और यह OCI, OCI यहने की other comprehensive income, यह ले लो इन दोनों को जोड़ोगे, तो आपका total comprehensive income आ जाएगा, तो यह थोड़ा सा change statement of penal के अंदर भी हुआ है, आगे आ जाते हैं, यह रहे आपके सारे के सारे, इंडेस, list of Indian accounting standard, तो देखिए आप 101 ह time adoption of Indian accounting standard के उपर, 102 इंडेस जो है, वो share based payment के उपर है, 103 business combination के लिए है, 104 insurance contract के लिए, इस तरीके से, टोटल, यह 16, 116 तक जो है, यह पता क्या है, यह वो इंडेस है, जो IFRS थे, जो international level पर जो 16 IFRS थे, वो इंडिया के अंदर, इंडेस नाम से 101 से लगा कर, 116 तक 16 इंडेस हो ग 1, 2, 3 से लगा कर, आगे 41 तक है, तो यह था आपका एक दरीके से कह सकते हैं, IES, IFRS क्या होते हैं, इंडेस क्या होते हैं, इंडेस क्या होते हैं, इनकी applicability इंडिया के अंदर कब हुई, और इनको इंडेस का इंडेस से क्या connection है, IES का इंडेस से क्या connection है, इनकी applicability क्या है, गब की गई कौन से कंपनी पे की गई उन सब के बारे में फुल जहनगारी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है समझ आया है रट नहीं रहे हो त्योरी ये टॉपिक था लेकिन इसको समझ रहे हो और पहरे से बहतर लग रहा है तो आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं सपोर कुछ पूछना हो कोई प्रॉब्लम हो एप के अंदर कोई कोर्स भाई करने से रेलिटेड या उसकी जानकारी रेलिटेड तो आप मुझे इस नंबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं इसके लावा यूट्यूब पे आपकी हल्प के लिए क्लासे आती रहेगी हम मिलते नेक्स व